Welcome to our channel Civil Inside. तो जैसे हमने लास्ट लेक्चर में करा था, हमने उसमें पढ़ा था कि compound curves क्या होते हैं और elements of compound curves. तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हम आज करेंगे relationship between the parts of compound curve. तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने मेरा लेक्चर वन नहीं देखा तो प्लीज पहले वो जाकर देखें, फिर इस पार्ट पर आए, क्योंकि जो कंसेप्ट क्लियर होने ना वो सारे आपको पार्ट वन से होंगे। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो यहाँ पे आपको कुछ समझ नहीं आएगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो शुरू करते हैं relationship between the parts of a compound curve. तो देखो there are seven quantities of two centred compound curve. तो compound curve की हमारे पास सात क्वांटिटीज होती है, ठीक है, which are देखो delta, R S, T S, delta one, R L, T L and delta two, ठीक है। सात की सात मैंने आपको एक्सप्लेन कर चुका पार्ट वन में, तो इसलिए मैंने आपको कहा है कि पार्ट वन जरूर देखें। When four of these including an angle are given or assumed, the other three may be determined. तो देखो ये कहते हैं कि हमारे पास सात क्वांटिटीज है, ठीक है। मैं पहले आपको एक्सप्लेन करूँ relationship between the parts of compound curve का मतलब क्या होता है। देखो आपके पास सात क्वांटिटीज है, ठीक है, सात क्वांटिटीज है, उसमें से कहते हैं कि चार आपको हमेशा गिवन होंगी, ठीक है। आपको बस तीन क्वांटिटीज निकालनी है, और ऐसे नहीं होगा कि आपको बस सीधा सीधा क्वेश्चन में गिवन है कि चार क्वांटिटीज दे दी अब तीन निकालो, ऐसा नहीं होता। क्वेश्चन बहुत घुमा के आता है, तो उसके लिए हमें ना कुछ पांच केस करने पड़ते हैं। तो वो आपको बता चुका हूँ पहले ही कि पांच केस होंगे। आज हम सिर्फ दो केस करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हमारे तीन केस जो बच जाएंगे हम वो करेंगे, ठीक है। तो दो केस हम अभी करेंगे। तो देखो उस उन केसेस पे डिपेंड करते हैं हमारे सारे क्वेश्चन। तो अगर आपको सारे केसेस अच्छे समझ आ गए, सारे फॉर्मूलाज आपको समझ में आ गए और आपको याद हो गए, तो आप तो क्वेश्चन बड़े आसानी से कर लोगे। अगर नहीं हो तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, कोई भी आपको कंपाउंड कर्व का क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होगा। तो हम शुरू करते हैं। देखो केस वन गिवन। देखो केस, हर एक केस में आपको कुछ गिवन होगा, कुछ रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। तो देखो गिवन में हमारा क्या है, हमें दिया हुआ देखो delta, R S, R L और डेल्टा वन या फिर डेल्टा टू, मतलब कि इनमें से या तो डेल्टा वन भी दिया हो सकता है या फिर डेल्टा टू दिया हो सकता है। रिक्वायर्ड हमारा क्या होगा, अगर डेल्टा वन दिया तो डेल्टा टू निकालना है, अगर डेल्टा टू दिया तो डेल्टा वन निकालना है। टी एस एंड टी एल, ठीक है। ये सारी चीजें क्या होती है आपको पता है, मैं आपको बार बार रिपीट करता रहूंगा तो फिर बहुत लंबे लेक्चर होगा, तो पार्ट वन आप जरूर देख लेना। देखो from lecture one we have, तो मैंने आपको पार्ट वन में ना एक फॉर्मूला भी आपको करवाया था और वही फॉर्मूला हमारा केस वन बन जाता है। देखो उसमें मैंने आपको सबसे पहली चीज बताई थी कि डेल्टा हमारा क्या होता है, डेल्टा वन प्लस डेल्टा टू, ठीक है। बहुत ही आसान, अगर आपको डेल्टा दिया है और डेल्टा वन दिया है तो आपको तो क्या निकल, डेल्टा टू आराम से निकल जाएगा, बस माइनस कर देना है और हमारा डेल्टा टू निकल जाएगा। अगर आपको डेल्टा टू दी है तो आपको डेल्टा वन आराम से निकल जाएगा, ठीक है। एक क्वांटिटी आपकी होगी, मतलब कि आपकी ये वाली चीज तो डन होगी, ठीक है। आपको रहता है टी एस एंड टी एल, तो इसके लिए आपको फर्स्ट लेक्चर में जाना पड़ेगा। तो मैं तो आपको यहाँ पे शीट दिखाऊंगा ही दिखाऊंगा अपने नेक्स्ट लेक्चर की, लेकिन आप प्लीज एक बार देख लेना वो वाला लेक्चर भी। तो ये था हमारा लेक्चर नंबर वन। तो उसमें देखो क्या था, सिंपल मैंने आपको देयरफॉर में करके बताया था कि हमारा ये कैपिटल टी एस और कैपिटल टी एल हमारा ऐसे निकलेगा, ठीक है। बस यही चीज। तो देखो अब अगर आप यहाँ पे देखोगे हमारा डेल्टा टू या फिर डेल्टा वन तो हमारा निकल गया, सिर्फ टी एस एंड टी एल ही रहता है। और यहाँ पे ये फॉर्मूला तो पहले से मैंने आपको करवाया हुआ लेक्चर वन में, ठीक है। तो मतलब कि सिंपल आपको यहाँ पे small T S small T L की वैल्यूज डालनी है, जिससे कि आपका सिंपल आपका आएगा capital T S and capital T L. तो अगर आप नहीं गए पार्ट वन में, फिर भी चलो मैं आपको दिखाए तो ये हमारी कैपिटल टी एस या फिर स्मॉल टी एस हमारी चीजें क्या होती हैं।
तो देखो इस वाले डायग्राम में आपको सब क्लियर हो जाएगा। तो देखो स्मॉल टी एस हमारा एक क्या होता है, लेंथ ऑफ द टेंजेंट होता है, ठीक है। तो ये वाला जो हमारे स्मॉलर रेडियस पे जो हमारा होता है, और टी एल हमारा स्मॉल टी एल हमारा क्या होता है, लार्जर रेडियस पे जो हमारा टेंजेंट बनता है तो उसका लेंथ हो जाती है। और हमारा कैपिटल टी एस क्या होता है, टेंजेंट डिस्टेंस होता है, ठीक है, टी वन से बी तक। और हमारा कैपिटल टी एल क्या होता है, ये भी टेंजेंट डिस्टेंस है हमारा टी टू से बी तक, ठीक है। ये आपको सब क्लियर हो गया। तो देखो सिंपल आपको सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखो इसमें सारी वैल्यूज आपको पुट करनी है, कौन सी कौन सी। तो देखो T S, small T S की यहाँ से उठा के ये वाली वैल्यू यहाँ पे पुट कर देनी है, और स्मॉल टी एल की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देनी है। देखो ये दोनों सेम क्वांटिटीज है, सिर्फ डिफरेंस आता है हमारा कहाँ पे, एक हमारा यहाँ पे साइन डेल्टा टू और यहाँ पे साइन डेल्टा वन, और यहाँ पे शुरू में टी एस है स्मॉल टी एस और यहाँ पे स्मॉल टी एल। ठीक है, ये सारी वैल्यूज आपको इसमें डालनी है, तो आपके रिजल्ट देयरफॉर पता है क्या बनता है, ये चीज बनती है। देखो capital T S is equal to R S tan, R S हमारा रेडियस ऑफ स्मॉलर कर्व है, ठीक है। तो tan delta one by two plus R S tan delta one by two plus R L tan delta two by two का ब्रैकेट में, ये वाली ब्रैकेट में है, इंटू हमारा sine delta two by sine delta, ठीक है। ऐसे सिमिलरली हमारा कैपिटल टी एल भी हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा केस वन बस यहीं तक होता है। मैंने आपको पार्ट वन में समझाया था कि हमारा केस वन तो सिर्फ हमारा डिपेंड ही इस पे करेगा जो मैंने आपके फॉर्मूला पहले ड्राइव करवाए थे, ठीक है। बस हमारा केस वन यहीं पे आपको थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन आएगा, ठीक है। लेकिन ये वाला फॉर्मूला ना जो क्वेश्चन करवाऊंगा ना उसमें आपको ये वाला केस मैं जरूर अप्लाई करा है, ताकि आपको पता चल जाए कि यार सबसे सिंपलेस्ट और ये बहुत कॉमन केस है, ठीक है। यहाँ पे मैं पहले लिख रहा हूँ एक कॉमन केस है, मतलब कि आपको ये वाला केस तो याद होना ही चाहिए, ठीक है। ये वाले फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही कॉमन है और बहुत ही इस पे आते रहते हैं आपको क्वेश्चन, ठीक है। अब ये हमारा केस वन हो गया, केस वन बहुत सिंपल था। अब ऐसे हम देखते हैं केस टू। तो देखो ये आ गया हमारा केस टू। गिवन हमारा इसमें क्या है, देखो delta R S R L and capital T S, ठीक है। अब रिक्वायर्ड हमारा क्या है, देखो यहाँ पे कोई भी एंगल और ही दे तो डेल्टा वन और डेल्टा टू तो हमें निकालने निकालने हैं, ठीक है। एक चीज भी निकल गई, आप दूसरे में से पूरे मतलब डेल्टा में से आप माइनस कर दोगे तो आपकी दूसरी चीज निकल आएगी। एंड कैपिटल टी, तो हमारा कैपिटल टी एस हमें दिया हुआ, अब कैपिटल टी एल निकालेंगे। देखो जो जो मैंने ब्लू पेन से लिखा हुआ है ना वो सारा हमने बाद में ड्रॉ करा है। तो मतलब कि देखो नॉर्मल कर्व आपका कुछ इस तरह बनता है, ठीक है। आपको नॉर्मल ड्राइंग इस तरह बनेगी, लेकिन जो जो मैंने ब्लू पेन से सारा कुछ किया आप देख लो, आप दिमाग में आप रख सकते हो या फिर कहीं ड्रॉ कर सकते हो। जो जो मैंने ब्लू पेन से सारा कुछ लिखा हुआ है ना उससे हमारी कुछ ड्राइंग इस तरह बन जाएगी, ठीक है। जो जो हमारे ग्रीन पेन से डॉटेड लाइन है ना ये मैंने सारी यहाँ पे लेट करी हुई है, सारी जो ब्लू पेन से लिखी हुई है ना, तो वो सब हम चीजें करेंगे ताकि हमारी ये वाली वैल्यूज है delta one delta two and capital T L. तो देखो अब क्या होता है, देखो prolong the short curve T one D to a point D dash until it has a central angle delta. देखो इन्होंने क्या कहा है कि जो हमारा टी वन डी है ना इसको आपने प्रोलॉन्ग कर देना है, मतलब कि आप इसको एक्सटेंड करते जाओ जहां तक जहां तक हमारा सेंट्रल एंगल डेल्टा ना हो जाए। तो देखो हमारा यहाँ पे जब हमारा सेंट्रल एंगल डेल्टा, देखो हमें तो गिवन है, अगर इन्होंने कहा कि 60 डिग्री है तो जैसे हमारा 60 डिग्री हुआ वहीं पे आपको इसको रोक देना है और वहां पे हमारा पॉइंट कर देना है डी डैश। तो अगर मैं लेट करता हूँ यहाँ पे 60 डिग्री है तो यहाँ से टी वन डी से लेट हमारा यहाँ पे कुछ 45 या फिर 50 डिग्री था, ठीक है, ये हमारा 50 डिग्री था डेल्टा वन। तो यहाँ से हमारे पूरा जब हमारे 60 डिग्री हो गया तो मैंने यहाँ पे रोक दिया, देखो डॉटेड लाइन से यहाँ पे मैंने रोक दिया और इसको पॉइंट दे दिया मैंने D dash. Its tangent B dash D dash will be then parallel to the tangent B T two. तो इसका जो हमारा टेंजेंट बनेगा देखो B dash D D dash will be then parallel to the tangent B T two, ठीक है। ऐसे बी टी टू के साथ हमारे पैरेलल हो जाए, मतलब ये हमारे पैरेलल हो गया, ऐसे इक्वल हमारी ऐसे जा रही है, ठीक है, ऐसे पैरेलल हमारी हो जाएंगी। देन देखो अब देन हमारे अब ये क्या बोलता है, देखो टी वन बी डैश, देखो T one B dash is equal to B dash D dash, तो वो तो है ही कि सेम आर्क, देखो ये B dash D dash same arc पे हमारा जो निकल रहा है, हमारे टेंजेंट्स निकल रहे हैं वो तो इक्वल होंगे। तो टेंजेंट की लेंथ का आपको फॉर्मूला पता है, R S radius into tan half of angle. तो एंगल हमारे यहाँ पे क्या डेल्टा आएगा, देखो यहाँ पे डेल्टा, देखो इन दोनों टेंजेंट्स में हमारा ये वाला डेल्टा है, ठीक है, यहाँ पे हमारा डेल्टा आ जाएगा, ठीक है, ये भी हम देखेंगे आगे कैसे आएगा। तो ये हमारा डेल्टा आ जाएगा, तो यहाँ पे हमारा R S tan delta by two, ठीक है, ये हमारा डिस्टेंस निकल गया हमारा टेंजेंट्स का। देखो टी वन बी का, sorry T one B dash का, T one B dash is equal to B dash D dash, तो इसका निकल गया, आगे यूज में आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है देखो drop B P perpendicular to B dash D dash, prolong B dash D dash to meet O two T two in Q, draw O one S perpendicular to O two T two. तो देखो एक मैंने एक बार सारा पढ़ दिया, तो दो मिनट मैं स्क्रीन सेट कर देता हूँ एक बार। तो देखो अब मेरे ख्याल से आपको सारा अच्छे से दिख रहा होगा। तो देखो draw BP perpendicular to B dash D dash, तो हमारे बीपी परपेंडिकुलर हमने ऐसे गिरा दिया, ये हमारा 90 डिग्री पे हमने ऐसे गिरा दिया, कहाँ पे गिराया, बी डैश डी डैश पे, जो भी हमने ड्रॉ करी थी यहाँ पे बी डैश डी डैश, तो यहाँ पे हमने कर दिया। अब prolong B dash D dash to meet O two T two in Q, तो हमने कहा कि इसको भी प्रोलॉन्ग कर दो, मतलब कि इसको भी एक्सटेंड कर दो। जब हमने इसको एक्सटेंड करी तो हमारे देखो टी टू और ओ टू हमारे जो भी जहां पे जाके एक्सटेंड हुई वहां पे हमने पॉइंट क्यू ले दिया, ठीक है, यहाँ पे हमारे क्यू ले दिया, ठीक है। अब इन्होंने कहा कि draw O one S perpendicular to O two T two, तो हमने ओ वन एस भी हमने यहाँ पे ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, किस पे, ओ टू टी टू पे, ठीक है। ये हमारे सारे ग्रीन लाइन से जो जो हमने एक्सटेंड करा हुआ है ना, वो मैंने सारा ग्रीन लाइन डैश लाइन से दिखाया, आप भी ऐसी दिखाना, मतलब डैश लाइन से दिखाना, ग्रीन लाइन का वहां पे कोई आपको मकसद नहीं है एग्जाम में, ठीक है ना। तो मतलब कि आप बस डैश लाइन दिखा देना, आपके टीचर समझ आएंगे, ठीक है। अब देखो देन टी टू क्यू, तो हमारा देखो टी टू क्यू यहाँ पे कहाँ है, T two Q is equal to B P. तो ये तो आपको पता है कि जैसे समझो अगर आपकी पैरेलल लाइन जा रही है, ऐसे हमारी ये पैरेलल लाइन है, ठीक है, इनका पर, इनका जो हमारा ऐसे डिस्टेंस है ये सारा इक्वल होएगा, ठीक है, ये सारा इक्वल डिस्टेंस होएगा। तो वैसे हमारा है, जो मैंने कह चुका हूँ कि ये हमारी परपेंड सॉरी हमारी ये पैरेलल लाइंस है, तो पैरेलल लाइंस का मतलब हमारा क्या होगा, जो हमारी टी टू क्यू है वो हमारी बी पी हो जाएगा। देखो अब हमें करना है फाइंड, क्या करना है हमें यहाँ पे बड़ा टी एल, जो कैपिटल टी एल फाइंड करने के लिए हमारे सारी चीजें पिक्चर में आएंगी। तो देखो अब B B dash sine delta, ठीक है, बी पी हमारा यहाँ पे क्या आएगा, देखो बी पी आपको पता है ट्रायंगल प्रॉपर्टी से आपको पता है साइन का यहाँ पे क्या होता है, देखो साइन आपको पता है क्या होता है, मतलब साइन जैसे पी बी पी, देखो P B P H H B, ठीक है, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, हम तो ऐसे याद करते हैं, सबका अलग अलग होता है। क्योंकि यहाँ पे साइन क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो यहाँ पे हमारा साइन वैसे ही आया हमारे यहाँ पे। तो देखो अब B P equal to B B dash sine delta, B B dash हमारे यहाँ पे देखो क्या है, बी बी डैश निकालना है, बी बी डैश हमारे यहाँ पे देखो पूरा माइनस ये कर देंगे, ठीक है, तो पूरा हमारा क्या है टी वन बी, तो हमारा टी वन बी minus T one B dash, minus T one B dash into में हमारा साइन डेल्टा, तो ये हमारा साइन डेल्टा ये वाला एंगल यहाँ पे रहेगा, ठीक है। अब टी वन बी तो देखो अब हमारा क्या है, T one B, T one B है हमारा कैपिटल टी एस, ठीक है, कैपिटल टी एस जो कि हमें गिवन है, तो कैपिटल टी एस हमने सारे अभी गिवन वैल्यूज ले रहे हैं तो हमें गिवन है, तो देखो कैपिटल टी एस माइनस आ जाएगा टी वन बी डैश, तो टी वन बी डैश अभी हमने निकाला, टी वन बी डैश हमारी लेंथ ऑफ टेंजेंट हमारी क्या है R S tan delta by two, ठीक है, इंटू में हमारा एंगल आ जाएगा साइन डेल्टा, ठीक है, ये हमारी ये वाली वैल्यू आ गई। तो एक बार हमने साइड रख दी, बस ये सारी चीजें ना आप लिखते रहना कि मतलब जैसे टी टू क्यू है, अगर हम सिंपल टी टू क्यू में रखते तो फायदा ना होता, आप लिखते रहना जैसे T two Q equal to B P हो जाएगा, तो आप ये लिखते रहना, ठीक है ना, ये मतलब नहीं होगा बस टी टू क्यू अकेला फाइंड करते बी पी करते, जो जो इसकी इक्वल होते हैं आप वो भी यहाँ पे लिखते रहना। तो अब इसके बाद देखते हैं, देखो क्या आता है हमारा ऑल्सो बी डैश पी हमारा क्या है, B dash P, B dash P, ये बी डैश पी हमारे यहाँ पे क्या आएगा, वैसे जैसे हमने साइन में लिया है वैसे हम कॉस में ले लेंगे, तो B B dash cos delta, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा B B dash cos delta है क्योंकि हमने अब ये वाली लाइन ले लिया है बी डैश पी, तो सेम हमारा वही आएगा बी बी डैश का, देखो T one B minus T one B dash, तो वही सेम आएगा, तो वही सेम हमने वैल्यू यहाँ पे सीधा लिख दिया, हमने ये वाला स्टेप मिस कर दिया, बस हमने सीधा ये वाला लिख दिया, ठीक है, यहाँ पे हमने स्किप कर दिया, सॉरी मिस भी नहीं कहूंगा, स्किप कर दिया, हमने स्किप कर दिया और ये वाला स्टेप हमने सीधा यहाँ लिख दिया और एंगल हमने लिख दिया कॉस डेल्टा। ये तो आपको अच्छे से समझ आ गया ना ये सारी चीजें क्या है, टी टू क्यू हमारे कैसे आए, ये सारी चीजें अभी जरूरत में आएंगी आखिर में, ठीक है। अब आपको दिखेगा सब कुछ हमारा सब कुछ अभी हम खिचड़ी सी ऐसे बना के रहे हैं, लेकिन जब लास्ट में बनेगी तो बहुत टेस्टी लगेगी, जैसे अब एग्जाम्पल दिया सिर्फ। एंड now O two S, ठीक है, ओ टू एस हमारा यहाँ पे देखो क्या है, ओ टू एस, तो देखते हैं कैसे फाइंड होगा। देखो ओ टू एस हमारा यहाँ पे क्या होगा, देखो O two T two, O two T two minus T two Q minus Q S, ठीक है। अगर आप देखो ये पूरा हमने ओ टू एस निकालना है, ठीक है, ओ टू एस निकालना है, तो एक बार हमने पूरा ले लिया O two T two minus हमने ये वाला पोर्शन कर दिया, फिर माइनस हमने ये वाला पोर्शन कर दिया, तो हमारा ओ टू एस निकल आएगा। तो अब देखो सबसे बड़ा वाला portion O two T two हमारा क्या है, आर एल, ठीक है, यहाँ पे हमारा पूरा रेडियस हो जाएगा ना ये बड़े कर्वेचर का, ठीक है, ये बड़े आर्क का, सॉरी बड़े आर्क का हमारे यहाँ पे हो जाएगा, देखो ओ टू टी टू हमारा आर एल हो जाएगा, यहाँ पे मैं लिखा भी हुआ है, ठीक है। अब टी टू क्यू, देखो टी टू क्यू हमारे यहाँ पे बी पी आ जाएगा, ठीक है, बीपी हमने वैसे यहाँ पे फाइंड करा हुआ है, लेकिन अभी हम लिखेंगे नहीं, ठीक है, अभी हम बाद में लिखेंगे ये वाली वैल्यूज देयरफॉर में, मतलब कि जब हमारा पूरा फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो ये वाली वैल्यू देखो बीपी यहाँ पे आ गया, देखो टी टू क्यू इक्वल मैंने तभी करा, देखो T two Q equal to यहाँ पे हमने बीपी लिख दिया, माइनस अब आर एस, अब देखो आर एस हमारा क्यू एस आ गया, देखो क्यू एस, क्यू एस, अब आप देख सकते हैं, देखो ड्रॉइंग में बड़ा कंफर्म सा हो रहा है, देखो ओ वन डी डैश हमारा यहाँ पे क्या आर एस है, देखो ये आर एल तो पूरा बड़े वाले के लिए है, लेकिन अब आप देखो कि क्यू एस में हमारा देखो ये पैरेलल ही है, पैरेलल था तो ये ऐसे इक्वली काटा भी गया है, ठीक है, यहाँ पे हमारा परपेंडिकुलर गिरा, यहाँ पे परपेंडिकुलर गिरा, तो ये हमारा इक्वली काटा भी गया है, तो इससे हमारा क्या ये आर एस बन जाएगा, ठीक है, ये हमारा ऐसे आर एस बन जाएगा, ठीक है। अब ये तो आपका ओ टू एस आ गया, तो अब देखते हैं आगे क्या होगा।
तो देखो अब नेक्स्ट आता है हमारा from triangle O one O two S. तो देखो अब triangle O one O two S, ठीक है। अब देखो O one O two S में हम देखते हैं कि कॉस डेल्टा टू, देखो कॉस डेल्टा टू क्या हमारा आ जाएगा O two S divided by R L minus R S, जो कि हमारी ये वाली चीज है, ओ वन ओ टू आ जाएगा यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे लिखूं देखो ओ टू एस, देखो ओ वन ओ टू यहाँ पे देखो, अगर मैं आपको समझाऊं ये क्या चीज है, ठीक है। देखो ओ वन ओ टू देखो R L minus R S ही हो जाएगा। देखो अगर आप इसको ऐसे बंद कर दोगे, देखो अगर आप इसको ऐसे बंद कर दोगे तो पूरी ये आर एल हो जाएगी, इतनी हमारी आर एस हो जाएगी, ठीक है। अगर आप R L minus R S कर दोगे तो आपकी क्या निकलेगा, ओ वन ओ टू निकल आएगा। तो वही मैंने सिर्फ यहाँ पे जस्ट लिख दिया, मैंने यहाँ पे ओ वन ओ टू नहीं लिखा, सीधा एक स्टेप शॉर्टकट कर दिया। अब आपको मैंने समझा भी दिया कि ओ वन ओ टू है ये, तो R L minus R S, ठीक है। ऐसे कॉस डेल्टा टू से हमारा ये निकल जाएगा, ठीक है। तो ओ टू एस की वैल्यू मैं आपको निकलवा चुका हूँ, देखो आप ओ टू एस की वैल्यू देख सकते हैं। देखो आर एल भी हमें गिवन है, आर एस भी हमें गिवन है, ठीक है। बीपी, बीपी हमने यहाँ पे फाइंड कर दिया। बीपी में देखो टी एस, ठीक है, कैपिटल टी एस भी हमें पता है, ठीक है, आर एस भी हमें यहाँ पे फिर से पता है, टेन डेल्टा भी हमें पता है, डेल्टा भी पता है और साइन में भी डेल्टा। तो ये सारी चीजें आपको पता है, तो इससे हमारे यहाँ पे क्या निकल जाएगा, डेल्टा टू निकल जाएगा, ठीक है। डेल्टा टू निकल जाएगा तो आपको पता ही, ये वाला फॉर्मूला आपको पता ही है, तो यूनिवर्सल सही है कि हमारा डेल्टा क्या होता है। देखो डेल्टा हमारा delta one plus delta two, ठीक है। अब यहाँ पे आपको डेल्टा टू निकला तो डेल्टा वन कैसे निकल जाएगा, सिर्फ डेल्टा में से माइनस कर दोगे, तो यहाँ पे हम माइनस करते हैं तो हमारा डेल्टा वन निकल आ गया। अब सिर्फ कौन सी वैल्यू हमारी यहाँ पे रह गई है, कैपिटल टी एल। तो देखो कैपिटल टी एल कैसे निकलेगी, हमने कहा कि सेम इसी फॉर्मूला में बस अब साइन में ले लेते हैं, तो साइन पे हमारा क्या आ गया ओ वन एस, ठीक है। अब पहले ओ टू एस था, अब हमने ओ वन एस ले लिया, ठीक है। ओ वन एस यहाँ पे देखो ओ वन एस, ठीक है, O one S is equal to R L minus R S sine delta two, ठीक है। ये ओ वन एस की हमें हेल्प पड़ेगी, तो इसलिए मैंने पहले लिख के रख लिया R L minus R S sine delta two, ठीक है। सेम इसकी तरह ही, बस ये कॉस में था, अब हमारा साइन में आ गया। हमारी आखिरी वैल्यू रह गई है टी एल। तो देखो टी एल क्या है हमारा, देखो यहाँ पे अगर आप डायग्राम में देखोगे, देखो टी एल हमारे यहाँ पे क्या शो कर रहा है हमें, टी एल हमारा है बी टी टू, ठीक है। अब हमने कहा था बी टी टू हमारे पैरेलल किसके, पी क्यू के, तो ये देखो मतलब पी क्यू भी हमारे इक्वल हो जाएगी ना, ठीक है, पूरी पी क्यू। ये थोड़ा डायग्राम में आपको नहीं समझ आ रहा है, देखो यहाँ से भी थोड़ा सा पीछे को जा रही है तो वहां से थोड़ा सा आगे को आया, तो ये हमारा पूरा इक्वली कटा हुआ है। देखो बी टी टू भी हमारा is equal to P Q, ठीक है। तो ऐसे पी क्यू हो जाए। अब पी क्यू में देखो हमारे यहाँ पे क्या आता है, पी क्यू की यहाँ पे वैल्यू निकालनी, ठीक है। पी क्यू की हमारे यहाँ क्या आएगी, देखो Q D dash, Q D dash plus B dash D dash, तो प्लस हमने ये पूरा ले लिया B dash D dash minus B dash P, क्योंकि हमने सारी चीजें क्यों ली है, क्योंकि हमें वैल्यूज पता है, ठीक है। देखो यहाँ पे ओ वन एस के इक्वल हो जाएगा, देखो ये डी डैश क्यू हमारे यहाँ पे ओ वन एस के इक्वल है, तो ओ वन एस की मैंने यहाँ पे वैल्यू निकाल दी है, ठीक है। देखो यहाँ पे अब हमारा क्या है नेक्स्ट हमारे बी डैश डी डैश, तो इसकी वैल्यू मैंने आपको निकलवा दी थी, अभी आपको मैं दिखाता हूँ। देखो बी डैश डी डैश की वैल्यू निकाल दी थी, ठीक है। नेक्स्ट है देखो माइनस बी डैश पी, तो बी डैश पी की यहाँ पे आपको वैल्यूज पता है, देखो बी डैश पी की वैल्यू पता है, तो उस वे में हम इसको ले आए, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बी टी टू तो भी रखते फिर हमें कुछ भी ना आता, क्योंकि यार इसको ब्रेक करते तो सिर्फ दो में होता, और वैल्यू हमें यहाँ पे किसी की नहीं पता, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको कर दिया ब्रेक, तो इसके पैरेलल था तो हमने इसको ब्रेक कर दिया यहाँ पे पूरा, जिससे कि हमारे यहाँ पे कैपिटल टी एल आ जाएगा। देखो यहाँ पे मैंने पूरा वही चीज लिख दिया है, देखो ओ वन एस, ठीक है, ओ वन एस हमारे यहाँ पे क्या होगा, क्यू डी डैश हमारा ओ वन एस हो गया ना, यहाँ देखो क्यू डी डैश पैरेलल था ना तो ओ वन एस इक्वल हो जाएगा, ठीक है, plus B dash D dash अभी मैंने आपको वैल्यू दिखा दी, माइनस बी डैश पी की वैल्यू भी अभी आपको दिखा दी। देखो देयरफॉर, ठीक है, देयरफॉर अब क्या, बस मैंने सारी वैल्यूज इसमें डाल दी, ठीक है। अभी बस ये चीजें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, ये चीजें भी अगर आपको याद नहीं, बस ये चीजें तो हो ना, यहाँ पे कुछ ना कुछ आपको याद करना ही पड़ेगा, ठीक है। या तो आप ये चीजें याद कर लो या फिर आप सीधा ये वाले फॉर्मूला याद कर लो, ठीक है, ये आप पर है, ठीक है, जो आपको कन्वीनियंट लगता है ना आप वो चीज याद कर लो, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग तो आप ये चीज वैसे ही थोड़ा सा पजलिंग है, ये मत करना, आप ये ऊपर ऊपर वाला भी कर लोगे ना फिर भी बहुत ईजी है, क्योंकि सारी वैल्यूज आपने डायग्राम से निकाल ली, ठीक है। और आपको जब भी आप क्वेश्चन करोगे आपको एक छोटा सा डायग्राम तो बनाना ही पड़ता है, तो आपकी मर्जी, आप जैसे भी आप कर सकते हो। देखो ये हमारी कॉस डेल्टा टू की वैल्यू आ जाएगी, मैंने सारी वैल्यू डाल दी। ओ टू एस की यहाँ पे देखो ओ टू एस की हमारे यहाँ पे वैल्यू क्या थी, R L minus B P की देखो वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या आई थी, बी पी की हमारे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली, देखो आर एल माइनस ये बी पी की वैल्यू हमने पूरी डाल दी, माइनस आर एस, ठीक है। अब माइनस आर एस हो गया तो डिवाइडेड बाय हमारा R L minus R S, ये आपको गिवन है, ठीक है। डेल्टा वन आपका निकल जाएगा, मैंने आपको समझा दिया। और टी एल की सेम वैल्यू डल जाएगी, तो ये वाली वैल्यू हमारी सारी डल जाएंगी। ओ वन एस की यहीं से डल जाएगी, बी डैश डी डैश की मैं दिखाया तो देखो बी डैश डी डैश की यहाँ पे डल जाएगी, minus B dash P, B dash P की यहाँ पे ये वाली वैल्यू डल जाएगी, माइनस में है तो मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में यहाँ पे माइनस भी डाल दिया, ठीक है। यहाँ से आपकी सारी वैल्यू निकल जाएंगी। तो ये था हमारा केस नंबर टू, ठीक है, केस वन हो गया, केस टू हो गया। अब नेक्स्ट पार्ट में हमारे आपको केस थ्री, केस फोर और केस फाइव मिल जाएगा। तो देखो ये था हमारा आज का lecture, relationship between the parts of a compound curve. इसके पांच केस है, हमने दो कर लिए, बाकी तीन अभी रहते हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.